Dear student, we have to discuss about the lifelong learning for sustainable development. Lifelong learning जो है ये हमारे पास एक इंस्ट्रूमेंटल है इन प्रमोटिंग द इंफॉर्मेशन। उसके बाद knowledge nation can be establish and sustain in developing world. देखिए, लाइफ लॉन्ग लर्निंग के ऊपर हम जब डिस्कशन कर रहे हैं और हम उसके ऊपर बात कर रहे हैं कि हमें इसे कैसे लाइफ लॉन्ग लर्निंग को लेके चलना है, नॉलेज को अपग्रेड कैसे करना है, नॉलेज को नई टेक्निक के साथ कैसे मिलाना है। अब उसके अंदर हम वॉलंटियरली की भी बात करते हैं, सेल्फ मोटिवेटेड की भी बात करते हैं। अब इसके साथ साथ जहाँ पे वॉलंटियरली आप सीखने को तैयार हूँ और सेल्फ मोटिवेटेड हूँ, और सेल्फ मोटिवेटेड के ऊपर हमने गुफ्तगू की और सेल्फ मोटिवेटेड के हमने कहा कि जी आप सेल्फ मोटिवेटेड जो है उसको जोड़ दें प्रमोशन के साथ, उसको जोड़ दें कंपल्शन के साथ कि जी आपने ये काम करना है, उसको जोड़ दें स्टूडेंट की नीड के साथ और स्टूडेंट के रिलेशनशिप के साथ और स्टूडेंट की अवेयरनेस के साथ, थ्रू स्टूडेंट भी आप कर सकते हैं। एक और हमारा प्रोसीजर है जिसके साथ आप सेल्फ लर्निंग की तरफ लेके जा सकते हैं, और वो है हमारे पास कॉम्पिटिटिवनेस। आप एक कॉम्पिटिटिव इन्वायरमेंट अगर डेवलप कर देंगे तो उससे भी इंडिविजुअल डेवलपमेंट शुरू हो जाएगी। और उससे क्या होगा कि अगर उसकी एम्प्लॉयबिलिटी उसके साथ लिंक हो जाएगी कि आप फ़र्ज़ करें आप कहते हैं कि हमें जॉब्स के लिए इस क्वालिफिकेशन के साथ ये ट्रेनिंग जिसके पास मौजूद है हम सिर्फ उसको जो है ना जॉब देंगे, उसको हम प्रमोशन देंगे। तो इसका मतलब ये है कि आपने एक कॉम्पिटिटिव एनवायरनमेंट डेवलप किया और अपनी एम्प्लॉयबिलिटी को जो है ना उसके साथ लिंक कर दिया। देखिए, जैसे हम सिक्सटीन इयर्स की एजुकेशन हासिल करने के लिए हम अपने पैसे खर्च करते हैं, अपना सरमाया खर्च करते हैं, वो नॉलेज लेने के बाद रिक्वायर्ड जॉब हासिल करने के लिए, अगर उस जॉब के साथ उस एम्प्लॉयबिलिटी के अंदर वो स्किल्स भी रख दी जाएं तो फिर हम प्राइवेट ट्रेनिंग सेंटर से जाके रिक्वायर्ड ट्रेनिंग्स खुद लेंगे।
और हम अपने आप को उस फील्ड के अंदर अपनी एम्प्लॉयबिलिटी को एनहांस करेंगे कि हम अपने अपने चांसेस, जो फैक्टर है चांस का बेहतर होने का, या उसके एम्प्लॉय एम्प्लॉय एम्प्लॉयबिलिटी को, या हम किसी भी जॉब को सिक्योर या हासिल करने के जो चांसेस हैं उनको बढ़ाने के लिए हम ट्रेनिंग की तरफ जाएंगे। हमने एक इदारे से नॉलेज हासिल कर लिया, हमें रिक्वायर्ड ट्रेनिंग मिल गई, स्किल्स मिल गई। अभी जो फर्दर रिक्वायर्ड स्किल्स हैं उनके लिए हमें क्या करना पड़ेगा? उनके लिए फिर हमें सेल्फ ट्रेनिंग की तरफ जाना पड़ेगा और वो सेल्फ ट्रेनिंग लेने के बाद हमारा जो कॉम्पिटिटिव इन्वायरमेंट है उसके अंदर हमारी opportunities to get the job, to get the promotions, to get the benefits, to get the incentives, वो हमारा बढ़ जाएगा। इसका मतलब हुआ कि हमने गुफ्तगू में कहा कि हम सेल्फ मोटिवेशन की तरफ जाएंगे। सेल्फ मोटिवेशन के अंदर हमने कहा कि सेल्फ मोटिवेशन इस तरीके से भी हो सकती है कि मुझे अपॉर्चुनिटीज़ या मेरे बेनिफिट्स जो हैं उसके साथ रिलेट कर दिए जाए। सेल्फ मोटिवेशन इस तरह से भी हो सकती है कि मुझे कंपेल किया जाए। सेल्फ मोटिवेशन इस तरीके से भी हो सकती है कि स्टूडेंट टीचर रिलेशनशिप जो है उसको ट्रेडिशनल को इम्प्रूव कर दिया जाए और स्टूडेंट की तरफ से नीड आ जाए। अब सेल्फ मोटिवेशन कंपटीशन से भी हो सकती है कि अगर हम कॉम्पिटिटिव इन्वायरमेंट बना देंगे और इस कॉम्पिटिटिव इन्वायरमेंट के अंदर हम कहेंगे कि ये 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 एक वन टू थ्री फोर ये स्किल्स जो हैं वो हमें रिक्वायर्ड हैं, ये स्किल्स हमने ट्रांसफॉर्म करनी है बच्चों के अंदर। जिस शख्स के पास ये स्किल्स होंगी उसको ये अपॉर्चुनिटी दी जाएगी। तो अब आप देखें कि हमने ड्राइव कर दिया कि वो या तो खुद हासिल करे या ट्रेनिंग ले। अब वो इंडिविजुअल ट्रेनिंग हासिल करेगा for the purpose of the competitive environment के लिए। अब उसके लिए इंडिविजुअल जो है वो खुद भी फंड्स अपने जनरेट करके, अपना खर्चा करके वो ट्रेनिंग हासिल करेगा। तो इसका मतलब है कि लाइफ लॉन्ग लर्निंग के अंदर हम बहुत सी जो स्ट्रेटजी यूज़ कर सकते हैं और ये पार्टिकुलर डेवलपिंग कंट्रीज़ के ऊपर जब फोकस करके हम बात करते हैं तो यहाँ पे एक स्ट्रेटजी ये भी है कि हम कॉम्पिटिटिव इन्वायरमेंट डेवलप कर दें तो उससे भी हम इसको बेहतर बना सकते हैं।